Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ छठ पूजा स्पेशल रेसिपी, जो छठ के दूसरे दिन बनाया जाता है। जब छठ का व्रत स्टार्ट होता है तो पहले दिन तो बनाया जाता है कद्दू और चने की सब्जी, जो उसकी रेसिपी मैंने पोस्ट कर दी है। दूसरे दिन बनाया जाता है खीर, गुड़ की खीर बनाई जाती है जिसे खरना कहते हैं। तो आज मैं उसकी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को देख लीजिए, पसंद आए तो भरपूर प्यार दे, जितना हो सके शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो खीर बनाने के लिए हमें चावल चाहिए। देखिए ये जो खीर बनती है नए वाले चावल से बनती है और थोड़ी सी जो गोविंद भोग चावल होती है जिसकी खुशबू अच्छी होती है वो वाली चावल ले लीजिए। अगर आपके पास नया वाला चावल नहीं है तो जो लंबे बासमती है वो ना ले, छोटे वाले जो चावल होते हैं ना वही वाला ले, जिससे खीर बहुत अच्छी बनेगी। तो मैंने एक छोटी कटोरी चावल ली है, एकदम छोटी कटोरी, और मैंने यहाँ पर लिया है गुड़ एक कप के करीब। और यहाँ पर इसे बनाने के लिए मैंने एक पतीला ले लिया और मैंने ये पीतल का पतीला लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे तीन गिलास के करीब पानी, और ये गिलास ज़्यादा बड़ा भी नहीं है और ज़्यादा छोटा भी नहीं है, तो मीडियम साइज़ के गिलास से मैंने तीन गिलास पानी डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे गुड़। तो गुड़ की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर गुड़ ज़्यादा गंदा है तो पहले क्या करें, गुड़ को पानी में भिगो दें और उसे छान लें, फिर उसके बाद ही आप खीर बनाएं। तो यहाँ पर मैंने गुड़ डाल दिया है और जैसे पानी गर्म होगा गुड़ भी मेल्ट होने लगेगा, पिघलने लगेगा। तो यहाँ पर अगर गुड़ आपको थोड़ा सा कम करना है तो आप कम भी कर सकते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा करना है तो आप बढ़ा भी सकते हैं इसकी क्वांटिटी। तो देखिए गुड़ एकदम अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे चावल, जिसे मैंने अच्छे से धो के क्लीन कर लिया है। और ये जो चावल है ना, नॉर्मली चावल है, मैंने नया वाला चावल मुझे नहीं मिला, लेकिन जो प्रसाद के लिए बनाते हैं खीर व्रत में, वो नए वाले चावल से ही बनते हैं और उसे अच्छे से क्लीन करके ही बनाएं। और जो इसकी खीर बनती है बहुत ज़्यादा लटपटी सी बनती है, क्योंकि नए वाले जो चावल के खीर होते हैं उसे बनाइएगा तो खीर बहुत ज़्यादा गाढ़ी बनेगी, अच्छी बनेगी। अब इसे मैंने चावल डाल दिया है और डालने के बाद इसे हम ढक के कम आंच पे सात से आठ मिनट के लिए छोड़ देंगे इस तरीके से। वैसे तो ये खुले में कम ही बनाया जाता है, ढक के ही बनाते हैं कि कुछ इसके अंदर गिरे नहीं। ये व्रत जो होता है बहुत ज़्यादा इसमें नियम होते हैं और बहुत ज़्यादा श्रद्धापूर्वक से करना होता है, कहीं गंदगी नहीं, एकदम साफ सफाई के साथ ये व्रत किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने चावल को पका लिया, अच्छी तरीके से चावल पक गया है और पानी भी इसका सूख गया है। ज़्यादा पानी मैंने नहीं डाला था, मैंने तीन गिलास ही डाला था और ये काफ़ी है थोड़े से चावल के लिए। तो थोड़े से चावल को हम इस तरीके से मैश कर देंगे ताकि जब खीर बने तो लटपटी सी बने। जो नए वाले चावल होते हैं वो जल्दी पक जाते हैं, उनको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और इसे हम ढक देंगे, गैस को कर देंगे बंद। देखिए आपको लग रहा है कि ये ज़्यादा लिक्विड है, तो ये थोड़ा देर ठंडा होगा तो ये गाढ़ा हो जाए। तो जब तक ये चावल ठंडा होता है तब तक हम इसके साथ खाने के लिए दोस्ती रोटी बना लेते हैं। बहुत सारे लोग रोटी बनाते हैं, पराठे बनाते हैं, पूरी बनाते हैं। मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ दोस्ती रोटी बनाने का तरीका। तो नॉर्मल जो रोटी बनाने का आटा होता है वही मैंने ले लिया, दो लोई ले लिया, इसके ऊपर घी लगा लिया है।
और इसे इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर रख देंगे और हल्के हाथों से हम दबा देंगे। अब थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसे हम बेल लेंगे। तो यहाँ पर जो घी आप लगाए तेल ना ले, क्योंकि इस जो पूजा में जो भी चीज़ें बनाई जाती है शुद्ध घी में ही बनाई जाती है, तभी उसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ के भी आता है। और इसे बेल लिया है रोटी की तरह। अब इसे हम गरम तवे के ऊपर डाल देंगे और जैसे हम पराठा सेकते हैं ना उसी तरीके से इसे हमें सेक लेना है। तो देखिए मैंने इसे तवे के ऊपर डाल दिया है। और वैसे जो ये सारी रेसिपी है छठ पूजा की, सब चूल्हे के ऊपर बनाई जाती है। जो मिट्टी के चूल्हे होते हैं ना उसे उस पर ही बनाई जाती है और उससे उसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। और जब ये पराठा एक तरफ से सिक जाए उसके ऊपर हम घी लगा देंगे और इसे दबाते हुए सेक लेंगे। तो देखिए जो हमने इसके ऊपर एक के ऊपर एक लोई रख के बनाई थी रोटी, जैसे ये सिक जाएगा ना अपने आप अलग हो जाएगा, एकदम अच्छे से अलग हो जाएगा, क्योंकि हमने इसके ऊपर घी लगाया था जब इसे बेला था। बेलने से पहले इसे दबाते हुए आपको सेक लेना है। और इस रेसिपी को आप कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और आप एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते। आप लोग के लाइक करने से मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, तो जितना हो सके लाइक और शेयर और कमेंट करके बताएं आपको कैसी लगी। और ये देखिए रोटी एकदम अलग हो गई, कच्ची नहीं है रोटी, परफेक्ट पकी हुई है दोनों तरफ से। तो ये हमारी दोस्ती रोटी भी हो गई तैयार। और जो हमने चावल ठंडे होने के लिए रखे थे वो भी ठंडे हो गए हैं। और ठंडे होने के बाद देखिए ठीक हो गया है। पहले कैसा था आपको लग रहा होगा कि ज़्यादा पानी मैंने डाल दिया, लेकिन नहीं, ये जो खीर है अभी अच्छी तरीके से ठंडा हो गया और काफ़ी गाढ़ा हो गया। अब इसमें हम डाल देंगे दूध। तो जिस गिलास से मैंने यहाँ पे पानी लिया था उसी गिलास से मैं एक गिलास दूध ले रही हूँ और इसे डाल के हमें मिक्स कर लेना है। जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद ही आपको दूध ऐड करना है, नहीं तो दूध जो खीर है जैसे आप डालेंगे फट जाएगा। और इसी तरीके से पूजा में भी इसी तरीके से बनाया जाता है, यही है परफेक्ट रेसिपी। सबका अपना अपना बनाने का तरीका होता है, बट मेरी मम्मी जैसे बनाती थी वही रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे इलायची पाउडर थोड़ा सा फ्लेवर के लिए। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं और बहुत सारे लोग इसमें नारियल, ड्राई फ्रूट वगैरह डालते हैं। अगर आपको पसंद है तो वो सब भी आप ऐड कर दीजिए। तो देखिए ये हमारी खरना के लिए दोस्ती रोटी और गुड़ की खीर बनके तैयार हो गई है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर से इसके अंदर काजू डाल देती हूँ। पूजा में परफेक्ट इसी तरीके से बनाई जाती है। अगर आपके घर पूजा नहीं हो रही है तो भी आप बना के खाइए इस रेसिपी को। जितना हो सके फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी। Bye bye.